हाँ तो नमस्कार मेरे भाई, कैसे हैं आप लोग? पूरा उम्मीद और विश्वास कि आप लोग बहुत ही मस्त होंगे और आप अपने बेहतर पढ़ाई में बहुत ही शानदार तरीके से लगे हुए होंगे। आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि सर जो टॉप कर चुके हैं जो बच्चे, वो आखिर कैसे पढ़ाई किए, उसके बारे में थोड़ा सा हमें बताइए। तो आज का इस सेशन जो तीन से चार पाँच मिनट का होने वाला है, इस वीडियो आप इस वीडियो को सबसे पहले तो आप एंड तक देखिएगा। हम आपको आज वो चीज बताने वाले हैं जो एक रियल टॉपर, स्टेट टॉपर, हम लोगों ने जा जाकर क, क, बच्चों से बात किया कि आखिर क्या कुछ रणनीति है भाई तुम्हारे पास, कैसे पढ़ाई कर रहे हो, हमें भी बताओ और हमारे बच्चों को भी बताओ। तो आज हम वो सारी चीजें बताने वाले हैं आप लोगों को कि वो कौन सा बुक से पढ़ाई करता है, क्या उसका पढ़ने का तरीका होता है, सारी चीजें एक एक करके हम डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले हम छोटी सी आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस चैनल को अगर पहली बार विजिट किए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि हर प्रकार का इंफॉर्मेटिव वीडियो और पढ़ाई तो भरपूर होता ही होता है, सारी चीजें आपको बताएंगे। देखिए, इसका कहना है, हम लोग जब इनसे मिले टॉपर बच्चे से, तो इसने बताया कि बुक कौन सा पढ़ना है, बुक के बारे में बताया, साथ में यह भी बताया कि अंतिम के जो तीन महीने होते हैं, अभी से आप जोड़ोगे तो अप्रोक्स आपके पास तीन महीना का समय लगभग बचता है। तीन महीने जो बचा हुआ है मेरे लाडलो, टॉपर ऐसे, अरे यार ई का हो रहा है बताओ यार, ठीक है, जो टॉपर बच्चे होते हैं वो कैसे पढ़ते हैं, जो टॉपर होते हैं ना ऐसे करते हैं पढ़ाई, कैसे आगे जानने वाले हैं। बोर्ड परीक्षा 25 में अगर टॉप बनना है तो इसे जरूर देखें। ये हम इसलिए लिखे हैं ताकि ये इनके द्वारा जो स्ट्रेटजी अपनाया गया है हम आप लोगों के बीच उनको शेयर कर सकते हैं। देखिए, दो तीन पॉइंट आप लोगों को ध्यान रखना है। Topper Student के पढ़ने का तरीका, क्या तरीका होता है गुरुजी? सबसे पहला पॉइंट कि वो आंख कान बंद करके ना सिलेबस कंप्लीट करता है। वो कुछ नहीं सोचता है कि हमको क्या करना है नहीं करना है, इस सब अगड़म दिगड़म की बातें को सब साइड कर देता है। वो सबसे पहला काम यही करता है कि सिलेबस को कंप्लीट करता है, जितना उससे हो पाता है उतना वो सिलेबस को कंप्लीट करता है। तो अब आप अपने अनुसार से सोच लीजिए कि क्या आपका पहला नंबर जो पॉइंट है मेरे भाई, पहला नंबर जो ये पॉइंट है सिलेबस कंप्लीट करना, सिलेबस कंप्लीट करना, क्या आपका सिलेबस कंप्लीट हुआ है?
वो आप अपने अनुसार से देख लीजिए। अब हम लोग क्या हेल्प करेंगे वो भी डिस्कस करेंगे। पहले तो ये समझिए कि टॉपर कैसे पढ़ाई करता है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या आया, सिलेबस को वो बहुत ही बेहतरीन ढंग से कंप्लीट करता है और साथ ही साथ वो नोट्स बनाते चलता है। नोट्स साथ ही साथ वो क्या करता है मेरे भाई, नोट्स बनाते चलता है। सपोज हम फिजिक्स के राजा हैं, तो मेरे द्वारा जो फिजिक्स पढ़ाया गया है और जो नोट्स दिया गया है, तो आप उसको घर में एक बार नोट्स को जरूर बनाएंगे अपने कॉपी पेन में, कॉपी पेन से लेकर के। दूसरा काम क्या करता है, फॉर एग्जाम्पल ध्यान से समझने योग्य बातें हैं, आपको मेरे द्वारा प्रकाश चैप्टर पढ़ाया गया। कौन सा चैप्टर पढ़ा दिया मेरे भाई? हमने आपको लाइट चैप्टर पढ़ा दिया, क्योंकि हम ऑलरेडी फिजिक्स टीचर हैं, तो हमने आपको लाइट चैप्टर पढ़ा दिया। टेंथ हो, ट्वेल्थ हो, कोई भी बच्चे हो, हमने आपको लाइट चैप्टर पढ़ा दिया। तो सिलेबस कंप्लीट का मतलब क्या हुआ कि इसमें से सिलेबस में से कोई एक चैप्टर हमने पढ़ लिया। तो अब दूसरा काम हमको यही करना है कि चैप्टर वाइज PYQ का कलेक्शन करेंगे, संग्रह करेंगे। कोई भी बुक लीजिए, डजेंट मैटर, वो मैटर नहीं करता है मेरे भाई। कोई भी बुक लीजिए आप, उस बुक का जैसे टारगेट का भी PYQ आता है, किसी का भी आप ले लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, किसी का भी बुक लीजिए। ढेरी सारा मार्केट में बुक आता है PYQ वाला, जिसमें आपको जो क्वेश्चन बैंक होता है, जो क्वेश्चन बैंक होता है वो क्वेश्चन बैंक आप किसी भी राइटर का ले लीजिए, किसी भी चीज का ले लीजिए, आप वहां से बुक ले लीजिए और आप ढूंढिए उसमें कि प्रकाश चैप्टर में कौन कौन सा क्वेश्चंस पूछा जा रहा है। इससे होता क्या है पता है, अगर आप ये कंप्लीट करके इस नंबर पे आओगे तो इससे बिहार बोर्ड के औकात का पता चलता है कि बिहार बोर्ड के एग्जाम में प्रकाश चैप्टर से कौन कौन सा क्वेश्चन पूछ रहा है, कहां कहां से क्वेश्चन पूछ रहा है, वो सारा डिटेल हमको पता चल जाता है मेरे भाई। किसको? इस चीज को करने से। अब अगर हमको पता चलेगा कि फलना फलना चैप्टर से इस जगह से क्वेश्चन पूछ रहा है, तो क्या हम उसको रगड़ के नहीं पढ़ के जाएंगे? अगर मान लीजिए प्रकाश चैप्टर में दर्पण सूत्र जो होता है उसका न्यूमेरिकल दिया जाता है और वो हर साल पूछा जा रहा है कि पांच नंबर लूट लीजिए, दर्पण सूत्र से न्यूमेरिकल बनाने सीख जाइए और पांच नंबर लूट लीजिए। तो अगर आपको ये बात पहले ही पता चल जाए कि दर्पण सूत्र तो आबे करते रे, तो क्या हम उसको रगड़ के नहीं पढ़ लेंगे क्या, और पांच नंबर अपना जेब में भर लेंगे। तो ये तरीका होता है टॉपर्स का, वो पहले जान जाता है कि कौन कौन सा चीज पूछने वाला है, और आप इन चीजों में पीछे चले जाते हो, जिसके कारण से आप नहीं समझ पाते हो। तो यहां पे होता है रियल मिस्टेक और टॉपर नहीं बनने का कारण। आइए ये हो गया। अब आते हैं तीसरा नंबर पॉइंट पे। तीसरा नंबर पॉइंट में लिखा है कि जब आपको ये भी पता चल गया, आपने सिलेबस कंप्लीट कर लिया, पी बाई क्यू छांट लिया, तो एकदम चैप्टर वाइज छांट लिया कि इस जगह जगह से क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद अब मिक्स प्रैक्टिस करेंगे हम। उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, जहां भी रिसोर्सेस मिले आपको, कहीं भी या कोई भी टीचर मिले, कोई भी रिसोर्सेस हो, रिसोर्सेस मैटर नहीं करता है, आपको मैटर करता है कि प्रैक्टिस आपका होना चाहिए मिक्स क्वेश्चन का। उसके बाद भरपूर, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा मेरे भाई। जब आप प्रैक्टिस करोगे ना, तो प्रैक्टिस से हमें अंदाजा लगता है कि सपोज मान लीजिए हमने 50 नंबर का टेस्ट लगाया, तो कितने मार्क्स उसमें आ रहा है मिक्स में, क्या मेरा 50 आउट ऑफ 50 आ रहा है? अगर आ रहा है तो फिर मजे मजे में हो तुम। अगर 50 नंबर का टेस्ट लगाए, उसमें मेरा 38 नंबर आ रहा है, 38 में 50 आ रहा है, सॉरी 50 में 38 नंबर आ रहा है, तो थोड़ा प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। तो तीसरा काम हम लोग जो है ये करते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का थोड़ा सा हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। एंड लास्ट में टॉपर क्या करता है, फाइनल में मॉडल पेपर का सॉल्यूशन करता है। अब देखो मॉडल पेपर भी बच्चा लोग क्या करता है पता है, ध्यान से सुनना, इसमें लॉजिक है। मॉडल पेपर जैसे रिलीज होता है ना, बच्चा यूट्यूब में आंसर ढूंढना शुरू कर देता है, टीचर आंसर करवा देता है। गलत तरीका, एकदम खुलेआम बोलते हैं गलत तरीका। पहले आप आंसर, टीचर का तो काम है सॉल्यूशन कराना, वो तो कराएंगे ही, लेकिन आप पहले मत देखो, पहले आप मॉडल पेपर को खुद से सॉल्व करो और जांच करो कि मेरा मॉडल पेपर में कितना स्कोर हम कर पा रहे हैं। वहां से आपका फाइनल स्कोर पता चल जाएगा कि 100 नंबर का हम मॉडल पेपर मेरा आया, उसमें मेरा क्या 80 नंबर आ रहा है, क्या मेरा उसमें 90 नंबर आ रहा है, या फिर मेरा जो है 70 नंबर ही आ रहा है। तो ये जांच किया जाता है मॉडल पेपर से, फाइनल मॉडल पेपर से। और बाद में उसका जो है हम लोग क्या करते हैं मेरे भाई, उसका जो है किसी टीचर के माध्यम से सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो ये तो हो गया टॉपर्स की कहानी।
अब हम ठहरे फिजिक्स के राजा, साइंस के किंग, तो हम आप लोगों के लिए क्या करने वाले हैं, ध्यान से समझना। अब आता है लॉजिक। हम आपको सबसे पहले तो सिलेबस कंप्लीट करवाए हैं। अगर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं, ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो आपको Sunny Science Classes में जाना है, उसका प्लेलिस्ट खोलना है और उसमें जो फिजिक्स का अलग से प्लेलिस्ट बना है उसमें देखिए हर एक वीडियो फ्री ऑफ कॉस्ट, एक रुपए नहीं लगेगा भाई, यूट्यूब में कहीं नहीं मिलेगा उस तरह का कंटेंट, एक बार जा करके देखना, ठीक है। ट्वेल्थ में फिजिक्स की बात कर दिए तो सिलेबस कंप्लीट की बात कर रहे हैं। अगर आप टेंथ के बच्चे हैं, अगर आप टेंथ के बच्चे हैं तो आपको जाना है सन्नी ग्लोबल स्टडीज में। कहां जाना है मेरे लाडलो? सन्नी ग्लोबल स्टडीज में जाना है और वहां पे मेरा वन शॉट वीडियो है टेंथ का। क्या है? वन शॉट वीडियो है, जैसे रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, वन शॉट वीडियो पड़ा हुआ है, आप जाकर देखिए, रियल फील नहीं आ गया फिर बताना कि सर आप फिजिक्स नहीं पढ़ाते हैं बढ़िया या साइंस बढ़िया नहीं पढ़ाते हैं। आप एक बार मेरे कहने पर जाकर देखिए। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो ये है ना चैप्टर वाइज पी बाई क्यू का कलेक्शन, ये भी हम आप लोगों को देने के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको उसके लिए एक छोटा सा काम करना पड़ेगा मेरे लाडलो। आपको एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है SGS CLASSES के नाम से एक एप्लीकेशन है जो कि आपको प्ले स्टोर में मिलेगा। ये वाले के लिए जो है आपको प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मेरे भाई बहुत मेहनत लगता है, इसके पीछे हमारे जो टीम रहती है वो काम करती है, तो इसीलिए हम इन चीज़ों को फ्री नहीं कर सकते हैं। अगर आप खुद सक्षम हैं इन चीज़ों का कलेक्शन करने के लिए तो आप खुद कर लीजिए। अगर आप हम मेरे ऊपर विश्वास रखते हैं तो हम आपको ये करके देंगे कलेक्शन, लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, SGS CLASSES का एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा और डाउनलोड करके आप हमारे क्रैश कोर्स में जुड़ जाइए, जिसका प्राइस अगर पूरा कंप्लीट लेते हैं तो एक सौ उनचास रुपया आपको पड़ेगा। लेकिन अगर आप ट्वेल्थ में सिर्फ फिजिक्स का लेते हैं तो सिर्फ और सिर्फ उनचास रुपया में सब चीज मिल जाएगा, जान लेना। उनचास रुपए में ही फिजिक्स में सब चीज, मतलब समझो कि उनचास रुपए पे करो और हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड फिजिक्स में लूट लो। ये हम आपको दिलवाने वाले हैं पूरा विश्वास के साथ। और टेंथ में है तो टेंथ में भी आप साइंस का लेना चाहते हैं सिर्फ तो उनचास रुपए में मिलेगा, और अगर पूरा कंप्लीट सिलेबस लेना चाहते हैं तो आपको एक सौ उनचास रुपए पे करना होगा। फटाफट जाइए और एडमिशन लीजिए, उसमें एडमिशन स्टार्ट है।
उसके बाद बात करते हैं, वैसे इसको जो है हम लोग YouTube में भी फ्री में करवाने वाले हैं आगे चल के। उसके बाद ये वाला जो है सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का प्रैक्टिस, ये तो हम कराते रहते हैं YouTube में, आप जाकर देखिए, जो हमसे जुड़े हुए हैं भली भांति जानते हैं, है कि नहीं। डेली आठ बजे लाइव क्लास भी होता है, रात आठ बजे डेली, है कि नहीं। उसके बाद ये जो ये वाला लास्ट वाला पॉइंट है, ये सारा का सारा आपको जो है जब मॉडल पेपर आएगा तो हम आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराएंगे। अब बताओ क्या चाहिए आप लोगों को, अब आप लोगों को चाहिए क्या? जो टॉपर का एक स्ट्रैटेजी होता है मेरे भाई, वो सारा आपको फुलफिल करवाने में हम आपसे पूरी मदद कर, हम आप पूरी तैयार हैं। अब आप लोगों को क्या चाहिए ये बताइए हमको। जो भी आप लोगों का प्रॉब्लम हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन आपके लिए छोड़ा गया है, आप वहां कमेंट कर देना, हम आपके लिए चौबीसों घंटा तैयार हैं। क्या आप तैयार हैं? अगर आप तैयार हैं तो फिर हमें कोई नहीं रोक सकता है टॉपर बनने से, ध्यान रखना मेरे भाई। तो ये कुछ था, उम्मीद करते हैं कि आपको जो है पसंद आया होगा सेशन। पसंद आया तो अपने दोस्त यार में शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, take care, love you all मेरे लाडलो।